दोस्तों अगर आपका खून बहुत गाड़ा है यानि आपका कलिस्ट्रोल और ट्राइगलिस्टराइट भड़ा हुआ है तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही जादा इंपोर्टेंट होने वाली है आज हम इस वीडियो पर रिव्यू करने वाले हैं व्यास फार्मासुट की मेड़ोनिल टैबलेट के बारे में इसमें बताएंगे यह किस तरह से फायदा पहुचाती है कैसे हमें इसका इस्तिमाल करना चाहिए इसका MRP प्राइज कितना है तो इन सब के बारे में हम आज बात करने वाले हैं तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले जानते हैं इसके प्राइज के बारे में इसका जो प्राइज है वो 215 रुपीज का है और इसमें आपको 100 टैबलेट मिल जाती हैं दोस्तों हमने डिस्क्रिम्शन में लिंक दिया हुआ है वहां से आप इसे ओफर के साथ परचेज कर सकते हैं या आप इसे किसी आयरवेदिक शॉप से भी ले सकते हैं दोस्तों मेदोनिल टैबलेट केलिस्ट्रॉल के लिवल को कम करने में बहुत मदद करती है ब्लेड में मौजूद लिपिट को कंट्रोल में रखकर केलिस्ट्रॉल लिवल को नॉर्मल कर देता है अगर आपका केलिस्ट्रॉल बहुत भड़ा हुआ है, LDA बढ़ा हुआ है, triglyceride बढ़ा हुआ है, तो उस condition में इस tablet का इस्तिमाल किया जाता है. Madonil काफी अच्छी medicine है और बहुत जादा असरदार भी है. अगर bad cholesterol और triglyceride भढ़ जाए या दोनों ही भढ़ जाए तो हमें heart से related problems का खत्रा रहता है. Madonil tablet, bad cholesterol को खत्म करता है और heart के लिए बहुत अच्छी medicine है. अगर आपके सीने में दर्द रहता है, सांस फूलता है, तो उसमें भी ये tablet बहुत जादा फायदेमंद है. इसके साथ साथ यह आपके overweight को भी कम करता है. यानि कि कुल मिला कर बात करें, ये cholesterol, triglyceride, खून में ज़्यादा fat हो जाना, खून का बहुत ज़्यादा गाड़ा हो जाना और इन से related problems और fat बन के लिए ये बहुत ज़्यादा फायदेमंद medicine है. ये हिर्दे समंदी problems को रोकने के लिए शरीर में lipid और cholesterol के स्तर को गम करता है. ये free radical damage से लड़ने के लिए anti-oxidant से भरपूर है. अब बात करते हैं, इसमें कौन-कौन सी जड़ी बूटियां है जिसके कारणी ये बहुत ही ज़्यादा असरदा tablet बन जाती है. तो इसमें चितरक, आमला, गूगल, मंजिस्था, जिंजर, पुनरनवा, सौर्ट, काली मिर्च, पीपली और भी बहुत सारे ingredients इसमें शामिल है. तो दोस्तों आप बात करते हैं कि आपको इसे लेना कैसे है? तो इसके दो गूली सुबह, दो गूली शाम को खाना खाने के एग घंटे के बाद गरम पाने के साथ लेनी होती है. अगर आपका कोलिस्ट्रॉल ये लिपिट प्रोफाइल बहुत ज़्यादा भड़ा हुआ है, तो आपको इसके सासत अरजुनारिस्ट का भी इस्तिमाल करना है, जिससे आपको बहुत जल्दी अराम आना शुरू हो जाएगा. जब कलिस्ट्रॉल नॉर्मल हो जाएगा, तब आप एक गोली सुबह, एक गोली शाम को थ्री मंता कंटेन्यू इस्तिमाल कर सकते हैं. दोस्तों, डोस हमारी पिमारी के ओपर भी डिपेंड होती है, इसलिए अधिक जामकारी के लिए आप अपने आयर्विदे डॉक्टर से भी संपर्ख कर सकते हैं. दोस्तों, एक सबसे इपॉटेंट बात, जब भी खून गाड़ा हो जाए या कलिस्ट्रॉल हाई हो जाए, तो आपको कुछ साफधानिया रखना बहुत ही ज़्यादा जरूरी होता है, तभी मेडिसिन अपना असर कर पाएगी, आपको तला हुआ बिल्कुल नहीं खाना है, गी और तेल को अवोइड करना है, जितना हो सके घर का बना हुआ खाना खाएं, भार का फूड ना खाएं और जंग फूड तो बिल्कुल ना खाएं, और पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीएं, और डेली 200 ग्राम फूड जरूर खाने हैं, और एक्सराइज आपको जरूर करना है, तब ही आप इस टैबलेट का भरपूर फाइदा ले पाएंगे, तो दोस्तों यह थी important information मेदोनिल टैबलेट के बारे में, अगर आपका कोई भी question है, तो आप हमें comment कर सकते हैं, हम आपका reply जरूर देंगे, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए goodbye अपना और अपनों का जान रखिए,